तो अभी तक आप लोगों ने देखा कि पार्ट वन में हमने बटन की पट्टी तिकोनिया बाडर के साथ हमने कैसे बनाया जो नहीं देखे वो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं तो हम आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्र की तरफ देख रहे हैं बहुत अच्छा बाट बनके तयार हुआ है और जो है अब हम इसको पीछे वाले पल्ले से हम नापेंगे देखेंगे कि तयार हुआ कि नहीं पूरा मोड़ा जैसे देख रहे हैं मोड़े के बराबर हमने यहां से घटा दिया तीन दो एक का जैसे हमन अगर मोड़ते हैं तो आधे पर तयार होता है यहां तक आता है यह हमारी बटन की पट्टी के से हमने इसमें कुंडे जादा लिए कि जितने में हमारी पट्टी बनके तयार होगी इसलिए यहां से ज्यादा आपको लग रहा है और यह देखिए हम आपको कालर बनाना करना है बिल्कुल सही अब देख हारे हैं हमारा यहां से इतना ही बचाये इतना जो बच्क吃 हम यहां इतने में हमारा कालर ऐसे गोल सा बनेगा बहुत अच्छा अब हमें इसको यहां तक देख जब हम घटा खटेंगे इसको इसी जगह में उगे सीद्वाइब करनी है ऊतर, फहली पहला मुझा हमं इसको उतार लेंगे दूसरे कुंडे में हमें क्या करना है कि देख रहे हैं हमें तीन कुंदा घटाना है यहां से एक दो तीन तीन कुंड़ा हम घटा देंगे इसकी बाद हमें जो है तीन कुंड़ा घटाने के बाद इसको हम इसी में रहने देंगे अभी हम पूरी सलाई जो है ऐसे हम बना लेंगे बिल्कुल जैसे बना रहे हैं हम पूरी सलाई बना रहे हैं वापस आक फिर हम आपको बताते हैं किस तरह करना हमें, आगे का हम बिल्कुल ऐसी ही बना लेंगे, बिल्कुल ऐसे, बहुत ही प्यारा कालर बनके त्यार हुआ, देख रहे हैं, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, बहुत ही जल्दी बनके त्यार हुआ, देख रहे है तो देख रहे हम आच के हम उल्टी सलाई पर हमें हमने यहां से देख रहे हैं हमें क्या करना है उल्टी सलाई में यहां तक हम बना देंगे हमें इस बात का ध्यान देना है न कि देख रहे हैं यहां पर हमने जो है पहला कुंड़ा उतारा था और तीन हमने घटाए थे तो इस आप हमधी बिनना नहीं है हम यहां से सलाई मोड़ लेंगे दो हमारे कुंडे बच गए अब हमें यहां से दो गटाना है कि अईसे वड़े दो स सब्सक्राइब कर दो इन्यों है 나라고 हो क्यों कि अधर तीन कुंडे डे आवले नहीं जाएए टीन दो हम इसी सलाई में छोड़ देंगे है ऐसे इस तरह पूरी सलाई में बना लेनी है तो हम आच थ 생각을 है उल्टी सलाई में हमें क्या करना है वैसे ही करम दोहराना है हमने हमने जो बना रख़्ा हे यह हमारे तीन कुंडे हम यहां से तीन कुंडे equation बुण और शेल यहां पर जबान जएना जी फूर्न फूरल में उन्डह कार्ण एब च्रूरा प्रताव में इस तरह न राहर बनागे तो यह जो बटन की पत्टी मैं झाले में इस तरह करना है Jen कि दो कुंडा जाली इस तरह प्ला तयाकर लेना है और इसमय जाली के साथ बनाएंगे इसको यहां जरूं कि एहां दो हम जम सबस committees के हां जाली के साथ हम इसमें इसके काज भणा देंगे के हैं यहां से alley कुण जारी के साथ हम इस तरह दोस्तों एज आपको बताने वाली हूं आपको बतालिये उऑफ यहां तक बना जो है अब यहां पर हम आपको पताएंगे side pocket कैसे बनाते हैं यानि गौ में बोलते हैं बगल वाली जेब कैसे बनाते हैं तो इसमें मैं आपको पताओंगी बहुत ही आसान तरी कैसे तो देख रहे हैं हमें क्या करना है हमने यहां तक बना लिया है आप चाहे आपको जितनी च करनी है उस तरह बना सकते हैं देख रहे हैं लंबाई ना अप लिजिए 5 इंच साड़े 5 अब हमें क्या करना है यहां पर हमने इसको जैसे बनाते हैं इस तरह हमने बना लिया है दस कुंडे हमने बुन लिये हैं इसकी बाद हमें क्या करना उन आगे की तरफ करके हम एक दो तीन, चार, पांच, पांच, यह अच्छे, छे कुंडे हमने इस तरह बना लिए, पांच यह अच्छे आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं, इसके बाद हमें कुंडा जो है न, घटा देना है, हमें यहाँ पर एक कुंडा और दो कुंडा, हमें घटा देना है, यहाँ पर, हम यहाँ पर जो है यहाँ दो कुंडे हम खटा देंगे अब बिल्कुल वह ऐसे जैसे हम बना रहे हैं अब सारी ऐसे ही जाएगी इस तरह हम बनाएंगे बिल्कुल यही पर हमें ध्यान देना है जो है हम हर सलाई में जो है न हम कुंडे खटाते जाएंगे इसी पर हम्हें ध्यान देना पूरी सलाई यहां से बना के दिखाती हुए आपको किस पर बनाना है तो हमने हों क्या करना है हमने जहां से उल्टा बनाया था जहां से छे कुंडे-मने उल्टे ली थे अमें यहीं तक बनाना है इस साइड का हमें छोड़ देना है यहां दस कुंडे हमारे छूटे रहेंगे उसे हम बाद में बनाएंगे तो जो है, यहां पर हम यहां, यह कुंडे उतार लेंगे इसको हम बना लेंगे ऐसे ही यहां से जो है हम 2, 4, 5 पांच हुआ और इसको हम जो है ना दो कुंडे का हम यहाँ पर एक कुंडा कर देंगे एक कुंडा हम घटाते चलेंगी इधर और बिल्कुल यह वाला ऐसे ही बनेगा जैसे हम बना रहे हैं बिल्कुल इस तरह चलेगा बहुत ही अच्छी साइड पॉकेट बनके त्यार होगी आप देखते रहे हमारे चैनल को हमारे वीडियो देखती रहे है वीडियो के लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेजन सबसे पहले आप तक पहुँचे और मैं बढ़िया बढ़िया डिजाइन यहाँ पर इस त बना देना है यहां तक बनाना है कि जिससे हाथ जो है इसमें जाने भरका हो जाए इस तरह हमें इतना तक हमें बना लेना है तो देख रहे हैं दोस्तों हम बिल्कुल आसान से आसान तरीके से आपको हम बता रहे हैं जो है यहां तक हम बना लेते हैं तब तक जब तक मैं बना हैं तब तक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो दोस्तो प्लीज लाइक करना ना फुले उस यहां से बना लिए घ्र इस तरह तो इतना हमारा तयार हो चुका है वैसे मिंच inclinedarna आफ दिखा रहे हैं कितने इंच का तयार हुआ देख रहे हैं आप 4 इंच का तयार हो गया है और जो है चार इंच तयार हो गया है और अब हम यहां से क्या करेंगे हमें यहां से कुंडा यहां से इसको ऐसे ही छोड़ देंगे अब कुंडा हम जो हैं यहां से नीचे से उठाएंगे देख रहे हैं हमें क्या करना यहां से हमने 41 कुंडे यहां से लिए थे तो 41 नहीं हमें 10 कुंडे हमने छोड़ा कि 10 कुंडे छोड़की 31 कुंडे हमारे होते हैं लेकिन अगर सलाई मोटी ही है थोड़ी हम कुंडा कम भी लेंगे तो भी चलेगा देख रहे हैं इस तरह हमें हम यहाँ पर 31 कुंडे हम उठा लेते हैं इस तरह तो देख रहे हैं हमने यहां पर 31 कुंडे हमने उठा लिए हैं यहां पर 31 कुंडे हमारे हो गए अब हम इसको simple सा यहां तक बना लेते हैं यहां तक इसके बराबर का हम यहां तक बना लेंगे देख रहे हैं हमें बनाना भी किस तरह है हमने कुंडे उठा लिये हैं तो इसको हम इधर से उल्टा करेंगे इधर से सिद्धा करेंगे देख रहे हैं यहां से हमें इस तरह हमें बनाना है इसको ऐसे जिससे कि हमारे सिद्धा जो है ना इस तरह है और उल्टा जो है ना हुए है कि छोड़ा था इतना घटाकर गए है अब हम क्या करेंगे हैं इसा वाला अभी यहां तक बुना जाएगा अभी लेकिन अभी हम इसको इसमें जॉइंट कर देंगे देख रहे हैं दस कुंडे इसमें छूटे हैं तो दस कुंडे हम इसमें ले लेंगे इस तरह बहुत ही आसान तरीकिस में बता रही हूँ थोड़ा ध्यान देने की बात है बहुत अच्छी तरह बन जाए गए देख रहे हैं यहां आ गए अब यह जो है अब हमें क्या करना है यहां से अब हम यहां से यहां तक बनाएंगे यहां तक बनाना हमें हम बिल्कुल इसको देख रहे हैं हमने दो सिद्धा बनाने के बाद एडिजाइन बनी है यह डिजाइन जो है हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे पर हमें डिजाइन बनानी बना लिए यहां पर हमें एक सिद्धा बिनकर हमें आगे करके हमें जाली बनानी है यहां से हमें देख लेना है कि हमने डिजाइन कैसे यहां पर बंद किया था डिजाइन बनाते समय देख रहे हैं हमने यहां से दो सिद्धा जो जाली के बीच में है मैं इसको बना लेंगी हमें इसको बना लेंगे हमें इसकी बाद बिल्कुल ऐसे ही बनाएगी सिंपल सा ल साइड पॉकेट tambéमढ़े, तो यह हमें दिखेगा क Holz हमने बना लिया तो हमें दीजाइन यह हमें यहां पर बना नहीं है तो यह रही है तो यह हमें तो देख रही है। में देख रहे हैं दोस्तों हमने यह बना लिया है जो यह बना लिया ही है झाल ऑख estásic subsidy we will कर देंगे बिल्कुल जेब बनकर तयार हो गई यानि साइड पोकेट चाहए बगल की जेब जो भी बोल सकते हैं आप तो देख रहे हैं हमें क्या करना है यह जो दस कुंडे हमने पहले बनाये थे इसको हमने पहले बना लेना है और जैसे यहां पड़ था बिल्कुल ऐसे नमझां देना है जो आप जो है डिजाइन तो ऐसी बनेगी जैसी डिजाइन है हम इस तरह में 1 2 3 4 5 हुमारे हो चुके हैं 10 कुंडे अब हमें क्या करना है AIDSा यहां से देखना हमें कि यहां से मिने शुरू किया था यहीं से इस को हमें इसमें लेना है यह देखिए यहाँ पर हम इन कुंडों को जो है इसमें एक कर देंगे आगे करेंगे इस तरह हम दो कुंडे का ऐसे जाली बनाएंगे इस तरह देख रहे हैं हमें इसका भी उतारना इसका भी उतारना है ठीक अब फिर हम ए दो कुंडे देख रहे हैं दोनों कुंडे हम इस तरह बनाएंग देखिए यहां से अब हम उन आगे करेंगे और जो है एक जाली दोनों कुंडे ऐसे बनाएंगे तक मैं बना रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं आपको तब तक यहां तक बना के तिखाते हैं तो देख रहे हैं दोस्तों हमा अब प्लूंगे आइंरा 22 वालाव ने बनाली है यहां अब इसमें शतीज कॉनडे लेंगे भूद्हें बिल्कुल आईस डिजाइन बनानी हैं तो हम वेतलय की थैसे वागाना है कि उप्त्षे की बाजू पर इस तम कि ने हो जाएगा है इतने कुंड़ा है इतना हम इसमें भी जो है ले लेंगे इतना कुण्डा और यह रहा हमारा इसमें हमने 36 कुण्डे लिए हैं 36 कुण्डे में हमें बिल्कुल एई ही डिजाइन यही करम दोहराना है इस तरह हम थोड़ा जैसे की 6-7 इंच के बाद हम कुंडा बढ़ाने श्टार्ट करेंगे अभी नहीं बढ़ाएंगे इसके बाद हम side side में एक एक कुंडे बढ़ाते चले जाएंगे तो देख रहे हैं यहाँ पर हमने 3 ऐस उसके बाद जाली फिर हमने इहाँ पर 6 खंडे यहां पर हमें शेकुंडे लेने हैं इस तरह जैसे हमने वहां बनाया था बिल्कुल ऐसे हमें बनाना है इस तरह हम इसको तैयार कर लेंगे बाजू को तो देख रहे हैं दोस्तों हम बाजू को बना रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए जिसे मैं चैनल सस्क्राइब कर देंगे तो आपको हमारी नोटिफिकरेशन से सबसे पहले आप तक पहुंचेगी तो देख रहे हैं हमने यहां तक बाजू को इतना बना लिए हमने देख रहे हैं चार लाइन हमने इसमें कर रखा है अब यहां से हमने एक एक कुंडे बढ़ाने शुरू किये यहां से साइड साइड से हमारे एक कुंडे क्या करते हैं एक एक डिजाइन इधर भी आ जाएगी हम पूरी बाजू जो ए बना कर तयार कर लेंगे हमें क्या कर दिखा हरे हैं बाजू जो है किस तरह को बन कर दाय कर cud प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को साथ सेयर कर दीजिए देख रहे हैं हम यहाँ पर जो है ऐसे उनको आगे करके इस तरह जैसे हमने जाली बना रखी है उस तरह हमें बनाना है ऐसे इस तरह हम बना लेंगे जिसे एक एक डिजाइन हमने बना लिया यहां तक, देख रहे हैं किस तरह डिजाइन बनकर तयार होगे, इस कुंडे हमारी इतने होगे कि डिजाइन भर का हो गया, अब हम सिध्धा यह ऐसे बना लेते हैं, वैसे हम ने अंदाज़ा लगा लिया है कि हमारी बाजु में जो है, मोड थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाया थे आपको हमने बताया देख रहे हैं हमारा यहां तक जो तयार हो अभी इसको घटाएंगे नहीं बिल्कुल सिद्धा ऐसे ही हम उतार लेंगे जैसे हम उतारते हैं सलाई से इस तरह में बना लेना है हम यहां से घ्टाते हुए सारा हम ऐसे उतार लेंगे को अब आसरे देख रहे ही इस तरह में यहां तक उतार लेना ए वैसे ले अशू कित्नी सब्सक्राइन होनी चीन बाजू हमने जहां से मोटगड़ता से में पला दिखा देश्ञें हमें पर फिर हमें क्या यहां से सते गिन लिए सपारा जिए सटारा इसमें यूषंने वी सपारती आयेगी देखैं यहां Sak बाजू को भी छोटी बच्चा जब तक कोटी डालेगा ना छोटी कभी ने बाजू भी छोटी नहीं कई बार हम कोटी तो पूरी आती है लें बाजू छोटी हो जाती है तो बाजू छोटी कभी नहीं आएगी यहां तक फुल बाजू हमें बनानी है जिससे बाजू छोटी न कर लेंगे जैसे हमस्विलते हैं आपको बता दे इस तरह हम से लाइक यूज इसकी बात को आज वहीלה बता आज तक किसी ने आपको बताया नहीं होगा वो मैं आज आपको बताने चल रही हूँ देख रहे हैं इस तरह उतार लेना है तो देख रहे हैं दोस्तों हमारा पीछे का पल्ला तयार हो गया दोनों आगे का भी तयार हो चुका है देख रहे हैं यह देखी आगे का पल्ला और यह हमारे दोनों बाजु देख रहे हैं हमारे दोनों बाजू भी तैयार हो चुके हैं अब हम इसको अभी दिखाएंगे सुई से सिल देंगे इसको हम अब हमें क्या करना है हमें आगे का पल्ला जो है हम पीछे का पल्ले में जोड़ देंगे इस तरह देख रहे हैं इसमें हमें क्या बताना है आपको यह जो हमने घटाया है, देख रहे हमने घटाते समय, जब कॉलर हमें बनाना है ना, तो हमें यहां तक हमने कुंडे घटा दिये, हम जो कंधा छोड़े हैं वही हमें जोड़ना है इसमें कंदे में, यह जो हमने घटा के छोड़ा इसको हमें जोड़ना नहीं है, हमें देख र सिर्फ हम यहां तक जोड़ेंगे हम दिखा रहे हूं इधर से इधर से दोनों तरह से जोड़ के मैं आपको दिखा रही हूं वीडियो में देखिए यहां से एक उसमें से एक हमारा जो खटाया हूँ पुंडा है इस तरह में पूरा उतार लेना है तो देख रहे हैं दोस्तों हमने जो है सारा यह कंधा जोड़ लिया पीछे का हमने आपको दिखा रहे हैं यह जो हमने घटाया था कुंडा देख रहे हैं इसमें हमारे कुंडे बचे हुए जो हमने घटाया था तीन दो एक फिर एक एक करके हमने घटाया था यह है इस साइड में यह हैं और देख रहे हैं यह जो है हमारा पीछे का पला कंधा जोड़ दिये जो बच गया कुंडा वो हमारे इतने कुंडे हैं हमें क्या करना है इसमें हम उन को लेंगे देख रहे हैं उन हम यहां से इस तरह बनाएंगे यहां से हम ऐसे करेंगे इसको उन जोड़ लेंगे दूसरा उन लेके इतना उन लेना हमें कि उन कालर बनाने तक का पूरा हो जाना चाते हैं बीच में हमें गाठ नहीं लगानी है इस करके मैं बड़ा सब ले रही हूं इतना सा कि जिस से हमारा जाय इसमें तो यह रहा हमारा देख रहे हैं इसको हमें उल्टी स्लाइस इसारी बना लेनी है धिके मिल्टी हमें बना ले है इहां से जितने हमारे कुट हैं पह् Today हम वीच में क्या करेंगे वि जहाँ ज्यादा गयब है एक हम यहां से ऊप सक्षटांगा करें हैं또 ऐसे बीच-बीच में हम उठाते हुए है यहां से बहुत एच्छा कालर बन के तयार होगा जहां गयप ज्यादा होई इसे कुंडा हमें उठाना है नहीं तो उठाने की जरूरत नहीं है देख रहे हैं यहां से हमें इस तरह ऐसे यहां देखिए इस तरह हमें बना लेना है देखिए यहां तक हमारा कितना कुंडा हो गया हमें ध्यान देना है कि जितना कुंडा हमारा इधर हुआ है इस साइड भी हमारा इतना कुंडा होना जाए पीछे का तो ऐसे ही रहेगा पीछे हमें क्या करना है अभी हमें यहां पर देखिए यह जो यह देखिए और यहां बचा हुआ हुआ है इसको हम ऐसे रहने देंगे इसको हम इस तरह बना लेंगे ऐसे उल्टी स्लाइस आरी हमारी ऐसे चलेगी यहीं तक नहीं छोड़ना हम आपको पूरा कालर बना कर दिखा आप लास्ट तक देखना वीडियो में जो कालर कैसे बनके त्यार होता है यहां पर देखिए देखिए यहां तक हमने बना लिया है है यहां थे दविन हम यहां लेंगे क्योंकि पीछे भी हमने लिया था यह दो टेश सो doc उल के ओर है है यहां धार इखना हमें वहां गिन यहां पर जो है एक क्यस्ष news फ उतिन कर द coming हम लेना है यह देखिए, यहाँ पर हमें इसलाई रख देनी है, एक, दो, यहाँ पर इमारा तीन कुंडा हो गया, यहाँ चार, पाँच, छे, इस तरह हमें कुंडे उठा ले तो हमें यहाँ तक आ चुके हैं, सारा कुंडा हमारा उठ गया है, देख रहे हैं, अब हमें जो है, सारे सलाई यह वाली उल्टी बना लेनी है, इसको हम उल्टा ही ऐसे बना लेंगे, इसको हम ऐसे बनाएं अब 5-6 सलाई तक हम ऐसे इसको बना लेते हैं अभी कुंडा हमें बढ़ाना घटाना कुछ भी नहीं है उसके बाद मैं 5-6 सलाई बणा गें तो देख रहे हमने यहाँ पर 5 सलाई हमने बुन लिया है अब इसके बाद जो है हम कुंडा बढ़ाएंगे देख रहे हैं कुंडा हम इस तरह बढ़ाएंगे किनारे वाला हम बुन लेंगे इस तरह उतार लेंगे उसके बाद जो है हम यहां से कुंडा एक और बुन लेंगे इसके बाद हम यहीं से कुंडा बढ़ाएंगे यहां से एक या दो हमें बुन कर इस तरह हमें कुंडे बढ़ा लेना है साइड साइड से इस तरह हमें जितना बढ़ा कालर करना उतना बढ़ा जो है हम कुंडा बढ़ा एक एक कुंडा बढ़ाते हुए हम उतना बड़ा कालर बना लेंगे इस तरह हम इस साइड से भी और हम यहां से इस साइड दोनों साइड से हम बढ़ाते हुए ऐसे बना लेंगे कॉलर को तो देखिं आपने मज़िश चोटा बड़ा कर सकते हैं और हमने तो यहान कालर में जो हाँ उल्टी श striking है आप जो बार्डर बना सकते हैं जो मर्झ बार्डर सकते हैं एक बुन कर उताँब वाला वह भी इस मैं हमारा collar पूरा हुआ नहीं अभी मैं ने आपको बतार हूए इसको इतारने के बाद आई I एमसे जोडना ढटेस को नहीं हमने साइड में अभी मैं लगाना हुए मने इस जो है हमारा ये कॉलर बनके तयार हो गया है और हमने इसको दिखाया आपको कि सलाई से हमने उतार दिया है सलाई से उतारने के बाद हमें क्या करना है देख रहे हैं हमने एक टिकोनिय बाडर जो हमने बना कर तयार कर लिया है इसके बराबर का इसके बराबर का हमने देख नाप की हमें बना लेना है इस तरह हमें इसको इसमें जॉइंट कर देना है सुई के सहारे में सिल देना है उल्टा सिधे देख के हमें कि जैसे कालर को हम ऐसे करके देख लेंगे सिधा आ रहा है तो हम इसमें जो है ना, इसको यहां से सिद्धा, इस तरह हम इसकी सिलाई कर देंगे, यहां से, यहां से हमें, यहां से ऐसे, इसकी सिलाई कर देनी, सुई से, ऐसे, हमें पूरा, यहां से वहां तक हमें सिल देना है, इसके बाद हमें क्या करें ना, यहां पर एउन हमने यहां से सूई के साहरे हमने सारा जोड लिया अब यहां पर हमें मोती लगानी है मोती देख रहे हम यहां कोने कोने पर सारी हर जगा देंगे इस तरह यहां से एक लगा देंगे इस तरह यहां से हम इस तरह कर देंगी कि जिससे निकले ना है इस तरह हमें सुई के सहारे हर जगा हर कोने पर हमें यह मोती लगानी है देख रहे हैं बहुत ही अच्छी लगती है लगाकर देख रहे हैं यहां पर लगा देगे मोती है जो है तो हमारी कोटी कैसी लगी है आपको हमें कमेंट में जरूर बताना और बिना लाइक किये प्लीज जाना मत जो है और चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं कि सब्सक्राइब जरूर करना औ कमेंड में पर हमारी कोटी से लगा अब मैंुद हम handler एक हमारी उपन में ज़िए नहीं पर बनू से यहां तक तो यहां से लेकिन को पर दो आप यहां से यहां से यहां तक कर Member gown हमारी कोटी तयार हो चुकी है तो देख रहे हैं हमारी कोटी बनकर आज तयार हो ही गई है और जो है यह मैं आज एक दीदी ने कमेंट किया था उनकी फर्माइस भी आज पूरी हो चुकी है और देख रहे हैं हमने यहां पर मोतिया लगा दिया है और यहां पर लगा सकते हैं आपको दिखा दूँगा कर बिए अब तेखा भी ऐसे लगी कि प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजी और कमेंट में हमें जरूर बताना कि कैसी लगी हमारी कोटी तो मिलते हैं फिर हम इसके बार एक टोपी आपको बताऊंगी कैसे बनाते हैं यानि कैप जिसको कहते हैं बचे हुए हमारे पास उन तो थोड